पुरानी रिकॉर्डिंग को देख और पुरानी रिकॉर्डिंग को देख और पुरानी यादों को ताजा करती नजर आती है एकम और मलीका ये सोचकर परिशान हो रहे होते हैं कि आखिर 16 साल पहले ऐसा क्या हुआ था जिसने हमारे पिता की जंदगी को बदल दिया उनकी मा भी जैरंधावा से यही सवाल पूछती नजर आती है तो वहीं संदु हाउस में आप देखेंगी कि सुबर सुबर नहमत कहीं से आ रही होगी और उसके दोनों नाना उससे सवाल करेंगे कि आखिर वो कहां से आ रही है जिसके बाद नहमत कहेगी कि उन्हें खुद बखुद पता चल जाएगा नियूस पेपर के आर्टिकल से और ये बात सुनकर वो काफी जादा खुश होते वहीं आपने ये भी देखा होगा कि एक बर फिर से नाज घरवालों के दिल में एक अलग जगे बनाने की कोशिश करती नज़राएगी वो कॉलिज के लिए रेडी हो रही होगी और नहमत को कहेगी कि वो उसका वेट करे लेकिन नहमत उससे पहले ही चले जाएगी जिसके भी अच्छा नहीं लगेगा और वो उसकी वहीं पर धुनाई करन अशुरू कर देगी जिसके बाद एकम नहमत को समझाएगा कि मुझे तुम्हारा ये बिहेवियर बिल्कुल अच्छा नहीं लगता वहीं आप कॉलिज की कैंटीन में देखेंगे कि नहमत का फ्रेंड मोब अच्छी है और ये सुनकर नास को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा दरसन नहमत ने मलीका के साथ मिलकर भातिया के फुटिश को मीडिया में लाइव चलवा दिया और इसी बात से सारे कॉलेज के स्टूडेंट्स काफी जादा खुश नजर आएंगे तभी रोनी के एंट्री होगी रोनी नहमत के साथ साथ अपने बाकी दोस्तों को भी पार्टी में इन्वाइट करने के लिए आएगा लेकिन वो नास को इन्वाइट नहीं करेगा और ये बात नास को बुरी लगेगी उधर एकम नहमत को कॉंग्रेशुलेट करेगा कि उसने जो कुछ किय है अच्छा किया है लेकिन उसे डर लगता है उसके ऐसे बरताव से कि कहीं उसे कुछ होना जाए और एक बर फिर से नहमत को अपने माता पिता की याद आएगी जो हमेशा से उसे सच का साथ देना सिखाते थे नहमत को लिजाने से इंकार कर देगी और ये बात नहमत सुन लेगी जिसके बाद वो मन ही मंठानेगी कि वो इस पार्टी में जाकर रहेगी चाहे जो कुछ हो जाए झाल